नमस्कार, MIS tutorial में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो के अंदर हम सीखेंगे कि किस तरह से हम किसी स्टूडेंट का स्कूल Relieving करवा सकते हैं या किसी स्टूडेंट का हम स्कूल लीविंग सर्टिफिकेट जनरेट कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए हमने एक स्कूल का क्रेडेंशियल लिया और लॉगिन किया। लॉगिन करने के बाद स्टूडेंट्स एडमिशन के अंदर हम रिलीव स्टूडेंट पे क्लिक करेंगे। रिलीव स्टूडेंट पे क्लिक करने के बाद या तो हम किसी स्टूडेंट को डायरेक्ट उसके एसआरएन या आधार नंबर से सर्च कर सकते हैं या फिर हम क्लास वाइज भी स्टूडेंट सर्च कर सकते हैं। हमने सेवेंथ क्लास ली और एक एकेडमिक ईयर लिया कि कौन से एकेडमिक ईयर का वह स्टूडेंट है। हमने 2016-17 एकेडमिक ईयर सेलेक्ट किया और सेक्शन सेलेक्ट किया। जो जो सेक्शन स्कूल ने डिफाइन किए थे और जिनमें स्टूडेंट्स एनरोल्ड हैं वह सभी सेक्शन हमें दिखाई देंगे। इस स्कूल ने सेक्शन ए के अंदर स्टूडेंट्स का एनरोलमेंट किया है, इसलिए हमें सेक्शन ए दिखाई दे रहा है। सेक्शन ए हम सेलेक्ट करेंगे और गेट इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करेंगे। गेट इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करने के बाद सभी विद्यार्थी जो सातवीं कक्षा में पढ़ रहे थे वह दिखाई देने लगे। हमें जो स्कूल लीविंग करना है वो हमें एक अभय नाम के स्टूडेंट का करना है, जिसका रीज़न फॉर Relieving हम सेलेक्ट करेंगे। रीज़न फॉर Relieving हमने सपोज कीजिए सेलेक्ट किया ऑन स्टूडेंट्स रिक्वेस्ट। यहाँ पे date of leaving the present school आता है जो कि करंट डेट है, ये डेट है जिस दिन हमने ये वीडियो रिकॉर्ड की है और हमने प्रोसीड किया। प्रोसीड करने के बाद जो स्टूडेंट था वह स्कूल Relieving के लिए सिस्टम हमसे कंफर्मेशन मैसेज पूछता है। हमने कंफर्मेशन पे चेक किया कि हमने रीज़न क्या दिया है और रिलीव स्टूडेंट किया। जो हमने स्टूडेंट सेलेक्ट किया था वह अब रिलीव हो चुका है। हम उसी स्टूडेंट का जिसको रिलीव किया है उसका हम लोग SLC भी जनरेट कर सकते हैं, जो कि सिस्टम मैसेज दिखा रहा है। Selected student have been relieved from this school successfully. Please go to issue SLC menu to generate school leaving certificate for the relieved student. हम स्टूडेंट मैनेजमेंट के अंदर इशू SLC पे गए और हमने एडवांस सर्च से सेवेंथ क्लास का स्टूडेंट सर्च किया।
हमने अभय नाम का स्टूडेंट था जिसका SLC जनरेट करना है, इसे सेलेक्ट किया और हमने एक फाइल नंबर दिया। फाइल नंबर देने के बाद हमने कंफर्म किया और SLC जनरेट करने के लिए generate SLC पे क्लिक किया। जिन विद्यार्थियों का हमने पहले SLC जनरेट किया है उन्हें हम यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। हमने generate SLC पे क्लिक किया। School leaving certificate of selected students have been generated. Please click on download button against those to download the certificate. जिन जिन हमें स्टूडेंट का SLC डाउनलोड करना है हम डाउनलोड भी कर सकते हैं। अभी हमने अभय नाम के स्टूडेंट का SLC जनरेट किया है, हम इसे डाउनलोड पे क्लिक करते हैं। SLC डाउनलोड हो गया। यह SLC हम प्रिंटेड फॉर्म के अंदर स्टूडेंट को प्रिंट करके भी दे सकते हैं। जो डिटेल स्कूल ने फिल करनी है वह ऑफिशियल यूज़ के लिए स्कूल फिल भी कर सकता है और अपनी स्टैंप भी इस सर्टिफिकेट के ऊपर लगा सकता है। धन्यवाद।